अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले आप हल्दिलागी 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 रे मारा बेनी बाने हल्दिलागी रे हल्दिलागी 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 रे मारा बेनी बाने हल्दिलागी रे बापो तारो आवसेने हल्दिलागाड से बापो तारो आवसेने हल्दिलागाड से माता तारी आवसेने हासुरे राड से जैशी किसनु मोटा बाई मोटा बाई उस जमीन के सिलसले में मैंने गावानों से भेट की है तीन दिन के बाद मीटिंग रखी है तब तक लगन भी हो जाएगा ने सारू थोयो तू आवी कियो खेमी का प्रसंग यह नहीं बहुत सुन्दर लगती हो शुरिणार जी को प्रास्ना करती हूँ तुझे खोब खोब सुखी रखे वेचा भगवान करे हल्दी के रंग के साथ साथ शम्भू के प्यार का रंग भी जल्दी से चड़ जाए करूँ हाँ वेट्या ले तुबी लेगा लेगा अरे बरुबर लगा चल बरुबर लगा यह क्या मोठी बेन हाँ मैंने बूला था सारू लागियो मने के मेरा मान रखा मुझी होगा सारू कि आस्टै दुबाबastern प्यार क्यम बहाँ प्लाव से राओ स्टैंग, रखा्थ, अप। अब आपने हुकम के वे ही दिया तो आपका हुकम सराखों पर माल के अब आपका हुकम सराखों आपका आपकार देंदी यूपने हुकम सराखों अवर्ण हुकम सराखों तो आपकार करता देंदीट आले, चगुल तुखी रहे, सुखी रहे ए तरी नानी मेंने ना नानी बेहन के पगे नहीं बढ़ते है पर आच्छी मेरी पहन भी और मालकिन भी है धरंबुर के मालक का आशिरवाद तो मिलके अब मालकिन का भी ज़रूरी है आशिरवाद नहीं देगी मालकिन सदा कुश्रो शंबुजी को हमेशा कुश्रो को झांदेग का वो जव तेग्या है झांदेग झांदेग था क्यों अभी है झांदेग झालकिन देग्द का फट्च्छी का ओंड़ है क्यों देग्या है पुछने के लिए, कि वो सब लोग बरोबर हैं ने, कौन ने? अरे अपड़े खेमी ने, मौंगी ने सब तुमके साथ रहा हैं ने, उनकी पसद नापसंद को जानता है खोशे वोलो, आपके अथिती को कैसे तकलीफ हो सकती है अनका, मुलायत बने मुझे? आ मोठी बेन, वो दागी ना भेजना है ने चोकरी के बेन को अवे जरा, जोई लेने, चोकसी करी लेने नंका, ये तो सुभदरा भाबी की दिशानी है इसे दे रहा है तो? अरे, हाँ जो ने, अच्छा होगा ने तु आवी नहीं आती तो बहुत बड़ी भूल हो जाती अवे, तेरे मेरे और बागे सिवा किसी को पता भी नहीं किये सुभदरा का हार है ना हितेन को ना चोकरी को अरे, मैं हितेन को ये दागी ना लेके भेजने ही वाला था सुभदरा ने बोला था कि हितेन की पत्नी को देना काली भूकर्ट वो छोकरी के बेन के गले में चला जाता चाथ, सारुच है तू आवी जो भी हो नानका लेकिन ये भी कुछ कम महेंगे गहने नहीं है छोटे लोगों के लिए इतना सब कुछ अरे, केवी बात कर रहे छे, मोटी बेन तरने ये खबर छेने दरमराज महियावंशी जो करता है पूरे मन से करता है अभी रिष्टा है तो निवाना तो पड़ेगा ने पच्छी वो खेमी के साथ तो दोरा रिष्टा है परोबर ने, अपने शंबू के साथ उसका लगन चोकरी की बेन भी है चोकरी, चोकरी, चोकरी उसके अलावा तो किसी की मानता भी है जो तेरे मन में आये कर वैसे भी इस घर का मालिक तू ही है अने मूटी बेन बारी वाद तो सांबड समझ में नहीं आता मुझे ये मूटी बेन को छोटे बड़े में क्या अंतर दिखता है अब या कब समझेगी कि आदमी से बड़ा रिष्टा होता है चाल जावा दे तुए काम कर ये दागी ना लेके जा छोकरी के पास अने खेमी को दे बोलना मेरी तरफ से भेट है नहा, आले याल मारी मेरा कूँ ले ज्यानती रख जे हो ये तेरी मा की निशानी है सुबदरा ने बोला था कि तेरी मा की निशानी है तेरी पत्नी के लिए छोड़की रहिए हेदिन तुम यहाँ यह दर्मपूर के मालिक ने तुम्हारे लिए पेज़े तुम्हारे लगन की पेट जानती हो कि में यह मेरी माँ का हाल माईया उन्ची खांदान की निशानी है जो माँ के बाद बड़ी भहु याने कि मेरी होने वाली पत्नी को मतिया जाए मैं चाहता हूँ कि यह हार तुम्हारे गले में हो कि यह मुम्किन नहीं है हिते मुम्किन होता खेमी मुम्किन होता अगर पहले ही हम दोना इक तुझे को अपने मन की बात पता देते तो यह मुम्किन था पर अपी देर ही लिए खेमी अब भी तुम्हारा लगन शंबू से नहीं हुआ है खेमी और अब तो मैं जानता हूँ कि तुम मुझसे प्यार करती हैं तो मैं कैसे तुम्हें किसी और का होते देख सकता हूँ खेमी मैं तुम्हें इस घर में छोटी मालकिन करस्तान देना चाहूँ पर सहर पर सिर्फ तुम्हार आधिकार हितिम तुम समच यह लगन मैं नहीं होने दोगा करें funny जब मैं तुम्हें कि कोशिष करो मैं तुम्हारा साथ नहीं दे सकती ज्य मैं मजबूरी है मजबूरी ता बोतिना खेमी percent मतमा साथ नहीं देता यह तुम्हारे मालिक की प्रेट तुम्हारे आज शंबू के लगन के लिए और यह मेरी माँ का आशिरुवात उसकी होने वाली पहु के लिए तुम्हारा लगन मुझसी होगा और यह हार तुम्हे ही पेना है जाएगा कि तेन भाई नानाची ने आपको एक सिम्हेदारी सोपी है कि मुभेना का लगन संपन तंडी की सिम्हेदारी आप महीं है वंशे परिवार के वारिसों आपको यह शोबा नहीं देता कि आप शंबुच की होने वाली पतनी से इस तरह अकेले में मिलें वो भी लगन से एक दिन पहले माया वंशी परिवार के वारिस को क्या करना चीए और क्या नहीं यह तुम्हें मुझे समझाने की जरूरत नहीं है जरूरत है चुकि माया वंशी परिवार की इज़त का सवाल है आप मालिक के बेटे है चोटे मालिक इस परिवार की मान मरियादा और कतिष्टा को समाला आपका कर्तव्या है और ये बात इस घर के वारिस को अच्छी तरह समझ लेना चाहिए धर्मपूर के मालिक को अपने मान और कतिष्टा की कितनी पर्वाई यह तो मैं उसी दिन देख चुका था जिस दिन मेरी मा की जगा एक 18 साल की लड़की इस घर में मार्किन बन कर रही थी तुमारा इस घर में आना मेरे पता का अंचा फैसला है और खेमी को अपना बना कर लाना मेरा सोचा, समझा और चाहा फैसला है आगे से माया उन्जी परिवार के सदसे और धरमपूर के माले का वास्ता मत देना मुचे आईए मालकी यह आपकी और मालक की और से मेरे लगन की फेट मुझे बिचवाई गई है मुझा जानती हो भेना अब तक नारास हो मुझ से चोटी बेन ने बड़ी बेन पर आद उठाया कुछ सा होना सुभाविक है मुझे माफ कर दो भेना तुमने बहुत बड़ी दोविदा में डालते हैं मुझे एक और तुम्हारा प्यार है और दूसरी और मेरा करता भी है मुझे खुछ समझनी आ रहा था मैं क्या करूँ इसलिए मैंने सब कुछ नानाजी को बता दिया क्या तुमने नानाजी को बता दी हाँ बेना इतीन भाई और तुम्हारे मन में कोई खोट नहीं है और परिस्तितियां विकट है एक माँ के तौर पर मैं इतीन भाई की कुशी देखू बेहन के तौर पर तुम्हारी कुशी देखू मैं पत्नी की तौर पर अपने पती का मान देखू जी कुछ नहीं समझ रहा थी मैं क्या करूँ, बनाराची ने मुझे अपना एक और ओदा याती लाया मालकिन का, और मैं यहाँ मालकिन के नाते निरने करने आया हूँ. ओ, तो फिर से मालकिन बन गई तू, क्योग? क्योंकि निर्ने मालिक के लेते हैं और मैं निर्ने ले चुकी कि इस गर की मालकिन होने के नाते मैं तुम्हें ये बेट अपने हाथों से पहना करे कहना चाहती हूं कि यही आगीकत है इसे स्वीकार लो लगता है संतु को नहीं पता कि ये हर बड़ी मालकिन का है और हित दिन की पत्नी को पहना जाने वाला है फिर भी संतु ने ये हर मुझे पहनाया शायद यही पिती का पिधान है बेनी बाने मेंदील गाड़ जो गुझरातमा दाम दूम थायरे बेनी बाने मेंदील गाड़ जो अचरे बेनी बाने मेंदील गाड़ जो गुझरातमा दाम दूम थायरे बेनी बाने मेंदील गाड़ जो जीती रहो अरे चम्पू कहा थे? समान लाने गई थी बाग पहले एक जोड़ी कपड़ा लेकर आई थी ना फिर देखा घर में लगन का प्रसंग है तो अच्छे कपड़े भी तो पहनने पड़ेंगे ना जा सावन अंदर रख दे अरजल्दी से वापी साहं बहुत सारा काम पड़ा है अभी आई भाग आई है आई है एख च्रेक्षिन कश्ट सी जै ओडरा पर cette मुरा जाजाजे, ओुम्हाने टे हुआ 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 ये खुंगरू, ये खुंगरू का आगे? इसी पोटली में तो रखे गई थी अरे, आपको बाई? अभी आई अच्छा, चमपा एक बात बता हाँ तुने मेरी पोटली में से कुछ लिया है क्या? ये आप क्या कह रही है? मैं भला आपका समान क्यों चुछ रूँगी? अरे नईम, मैं कुछ समान रखके गई थी यहाँ, डिख नहीं रहाँ इसलिए पूछा तुछ से मैंने नहीं रखा अच्छा, एक बात बता मुझे यहाँ कोई आया था क्या? अरे हाँ, एक दिन बेनबा है थी आपको ढूणते हुए यहाँ पे बेनबा? पर वो तुमारा समान क्यों लेंगी? कोई कमी थोड़े ही उनके पास देखो, यहीं कहीं पड़ा होगा तरूलता महिया वंची यहाँ ही थी इसका मतलब वो घूरू उसी ने लिया होगा जैर आंदल्मा की बेनबा आपके लिए केसर का दूद लाई थी शादी के प्रसंद से बहुत ठक गई होंगे न तरूबेन यह कुंगरू तेरे पास कैसे आया? बता किस ने दिया? क्यों? आप नहीं जानती आपकी यह अमानत मैंने बरसों से संभाल कर रखी थी उस दिन आपको अस्पताल में देखा तो सोचा आपकी अमानत आपको लोटा ले इसलिए घर भी आई थी मैं पर यह क्या तरूबेन? चोरी कर लिए अपने और गुस्सा तो ऐसे दिखा रही है जैसे मेरी ही कोई गलती है अरे जिस बात के लिए इनाम देना चाहिए उस बात के लिए आखे दिखा रही है आप तरूबेन यह मेरे घर में ही खड़े रहके उससे जपान लडा रही है तो कोडी की खुड़ा तभी थब के माल के निकान भी बिखा से चुखे इस ऐलात में मुझे धरमपुर के मालिक से बात करनी होगी आपके भाई से इस बात को वो जानते तो है ना? आप तो ऐसे देख ली है जैसे मालिक इस बात के बारे में कुछ जानते ही नहीं नहीं तेरा मूफ बन रखने की कीमत है यूँ यह नहीं और निकाल दार में निकाल आपने मुझे जितने रुपय दिये न उससे एक रुपया ज्यादा रखे अपने पास और ये भी याद रखे कि छोटे लोगों की कीमत बहुत बढ़ी होती है उनसे चाहे जितनी नफरत करना पर उन्हे खरीदने की कोशिश कभी भी मत करना तरूपन क्योंकि उनकी खुद्दारी आपकी नफरत से बहुत बड़ी और महंगी होती है ओ हाँ जहां तक राज की बात है वो तब तक मेरे सीने में रहेगा जब तक मैं यहाँ हूँ पर जिस दिन जिस दिन मुझे इस घर से ठक्के मार कर बाहर निकाला तो कहीं ऐसा ना हो जाए तरुबेंद कि उस धक्के से मेरे सीने में जो राज है वो बाहर निकला है मान कि आशा तो मैं करती नहीं आपसे पर अपमान भी नहीं सहूंगी ख्याल रखाए और ना आलालिया वासरिया रे बथाओ आलालिया वासरिया रे बथाओ वही हुआ है तिंग जो तुम चाहते थी और अब मैं भी यहार तुम मेरे कले में देखना चाहते थे ला और अब तो दरंपुर की मालकिन भी यही चाहती है कि यहार मैं पहने मेरे पहन संदू हमारे मदद करेगी चलो पहना तुम्हारे होने वारे साससुर है पहरामनी लेकर पर पहरामनी तो यह है ना जो तुमने मिझे पहना ही पहना पहरामनी साससुर के घर से आती है और यह यह भी तो चलो पहना कोई के जो एटा लड़ूं, प्रीतम जीयां हमो कले। पहरामी के तोर पर मैं अपनी बहुगे लिए ये भेट लाई हूँ। छोष करें बहुगे लाई हूँ। आए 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 कि यार तेरे पास कैसे आया मैंने पूछा यहार तेरे पास कैसे आया उसे हाथ मालिक ने मुझे पेट के तोर पर पिछवाई तो जानती है यहार हिदेन के पत्नी के लिए उसकी माँ की मिशानी है तुनी उसे अपने गले में पेंगिया किस से पूछ के तुने यहार पहना बता वो शायद संतु संतु ने गलती से कोई गलती नहीं जान बूच के करती है यह चोकरी हम लोगों को नीचा दिखाना चाहती है लेकिन इस बार उसने बहुत बड़ी भूल की हो अब वो नहीं बचेगी नहीं बचेगी अब बचेगी तेके से ऐस्टे को हुआ अपहार तूने अपनी जंग front पहनाया था हुआँ हम पेन बाद हुआ पी। जुभी हार तू मालक ने बेट में दिया था केमी बहना को तुझे पता है कि यहार सुभधेराज़ा भाभी का है अधितेन की पतनी का है, सुभध्रा भवी के पष्चाद हीतेन की पतनी इसे पहनेगी, उसका हक है इस पे अर तुने अपनी बहर को पहना दिया? पर फिर मा मालक नही, मेरा भाइख कभी भी यह हार बेट में निख दे सकता अब इसका तंड तुझे नानका देगा बहुत बड़ी भूल की है तुझे जोकरी नानका जो थायो मोड़ी भै अजो यह देख तो सुबत्रा कहार है पड़ा है नहीं था था अटले शो संतु महारानी ने अपनी बेंखेमी को भेट में यह पहनाया है यहार जिसे तू और सुबत्रा बावी विटेम के पत्मी के गले में देखना चाते थे वो हार खेमी के गले में डाला गया है तेरी उस चोकरी के हाथ हो हाजो यह देख तो सुबत्रा कहार है बड़ा है नहीं था संतु महारानी ने अपनी बेंखेमी को भेट में यह पहनाया है यहार जिसे तू और सुबत्रा बावी विटेम के पत्मी के गले में देखना चाते थे वह हार खेमी के गले में डाला गया है तेरी उस चोकरी के हाथ हो पता है बेंख आई थी और वह हार मुझसे चीन के लेके देए वही तो बेंख वह हार बड़ी मालक के था और मैंने वह हार तुम्हें गल्ती से पहना दिया मालक ने वह हार की तीन भाय की बत्ती ले लगा था नचाने वह हार उन गेनों में कहार से आ गया बहुत बड़ी भूल होगे मुझसे संथे । संथू, मुझसे हुए मुझे पता थै कि वह हर किसका था बेहना? तुम जानती थे? बेभी तुमने मुझे उपात नहीं बताई मेने जब भी तुम्हें वह हर पिना आया तब भी मुझसे ए बात चीपै बेहना, एसा क्यूं किया तुमने? मुझे लगा कि शेट भाग्य भी यही चाहता है कि मैं और हिटिन मैं अपने आपको समझा नहीं पाई पर मुझे यह तुझे पहले ही बता देना चाहिए था और अब तक तो बेनबा ने ये बार मालक तो पहुचा दियोगे जोब लो पहना बुल मुझे से होई है तुम्हें ड़न में भुकतूंगी मालकिन मालक बहुत कुछे में आपको तुरंद बुलाया है और और बेन बार बेन के साथ खड़ी है मालक आपको तुम्हें आपको तुमी मालक मालकिन आपने बुलाया मालिक? हाँ, दरवादा बन कर. नानका ने तुझे यहां रहने के लिए जगह दी. मेरे मना करने के बावजूद, तुझे इतनी बड़ी जिम्मेवारी सोपी. और तुने, तुने उसे बिना बता है, इतना बड़ा कदम उठा ली. तुन चूटे लोग भी ना, कितना भी करो, कम ही पड़ता है. ये, बोटी बेर. नहीं नानका, मुझे बोलने तो. किसे पूच के, हाँ? किसे पूच के तुने, वो हार तेरी बेहन के गले में टाल दिया. टफोड, वो हार इस खर की बहु के लिए है, तेरी बेंग के लिए नहीं. पुटी बेंग, तु जाने में बात करता हूँ, जा. अवे, जा चलने. अवे, जाने. अवे, मारी वाद ध्यानती सांबड, चुकरी. इस समय अधिक करोध है मुझे. इटले, जितना पूचून है, उतना उत्तर देना. समझी नहीं, चपड़ चपड़नत जोई तु मने. जी, मलिक. अवे, बताव मने. ये हार सुबद्रा का है. अन्य, उसने ये हार कितेन की पत्नी के लिए छोड़ा था. इसकी जानकारी थी तुझे? नहीं, मालिक. मैं ये बात नहीं चांदती थी. बान होए के ना होए. पड़ ये हार तुने मेरे कमरे में से लेके अपनी बेन के गले में क्यों डाला? मालिक, ना तुमें चांदी थी, कि ये हार बड़ी मातिन का है, और ना ही मैंने ये हार आपके कमरे से लिया था. तुझे नहीं पता, इटले शुग, तो फिर ये हार तेरी बेन के गले में गया कैसे? मालिक, ये हार उनी गनों में था, जो अपने केमी बेना को बेड़ दिया थे, और मुझे कुछ नहीं पता. टेक्षा, जा आब है. मालिक, मैं कह रही थी, कि... शुब बोल्यों तुने, चपड़ चपड़ नहीं चाहिए, जितना पुछा उतना उत्तर थे, थाई क्योंने, तो जावे ये थे. करें चाहतू, मैंने तुछे बोला था ने, कि हार कबाट में रखना, बोला था के नहीं? पची, ये खीमी के गले में कैसे आए? अबे बोलने है? अरे, बोलने हैं, पुछू चुकाई है. ये हाल मैंने है. ये हाल मैंने है. मैरी पहना पर इल्जाम लग जाएगा. ये उसके पोविश्य कर सवाल है? ये चोगरी, मैंने इससे अप्रश्न किया. तो वच्मा ना बोल. चलो वे, बता. विहार मैंने कल्ती से रखती है था. इतना काम था कि यादी ने रहा. पर सारे गहनों के साथ में ये भी देया है. I'm sorry. तुझे लगा कि ऐसा ही कुछ हुगा. पड़ मैंने सुचा कि एक बाद तुछे पूछ लूँ. चलवान दो नहीं. भूल हो जाते हैं कभी-कभी. अवे में यहार अपने पास रखता हूं. जब तेरा लगन होगा ने, तब अपनी बहु को अपने हाथ से दूगा. क्यों जूट बुलवाया मुझसे? बताने दे दीना सच, कि मैं खेमी से प्यार करता हूं. मुझे तुम्हारे मालिक के सामने जूट बोलने की ज़रूरत नहीं थी. मैंने कहा नापसे. यह मेरी पहना के बवश्यका सवाल है. और आप कभी नहीं चाहेंगे कि कोई भी लड़की के साथ ऐसा हो? या भी लगन के दिन यह पता चले, कि वो किसी और से प्यार करती है. आप ही सोची, ऐसा हुआ, तो केमी पैना का क्या हाल होगा? कादंबरी की बात याद है न आपको. पर वो तो यह सब सह गई थी, क्योंकि पुरा परिवार उनके साथ था. पर शशांग जी भी उनके साथ थे. पर पैना, वो यह बात सह नहीं पाएंगे. उनका पुरा जीवन खराब हो जाएगा. नाना जी जीते जी मर जाएंगे. यह दिन भै, यह लगन ठीक से हो जाने देशियों. हम छोटे लोग हैं, पर हिस्सत हमारे लिए भी बड़ी होती है. खेमी पेना के डूली शांती से उठ जाने थीशे. नहीं तो हमारी नानाजा के हिस्सत के अर्थि उठ जाएंगे. यह मेरे भींती हैं आपसे. आपसे हैं आपसे. हम चाएंगे होती ही. अगर आज तुम यहां होती तो सब कुछ संबाल लेती माँ खुद खेमी को वो हार अपने हाथों से पेनाती मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है अज पहली बार ना चाहते हुए भी मुझे धरमपुर के मालिक के आगे छूट पुलना पड़ अगर मैं खेमी को प्यार करता हूँ तो कोई अपराद मेरा खेमी के में नहीं रह सकता हूँ नाडावति रे संबेटु मान टेस्री कृष्णा आईए सवाबत है अरे लानत्षी आगे जो शेख वाद ले तरह को अंगे लाद करते हैं जोटो का सिर्वाथ लग्यों अब ठीक है ना तंटूंट नहीं नानाची पूस्पी रेक नहीं है थिक नहीं है मतलब क्या हीचे नोख यमी के बीच में अब भी कुष नानाची मालिक ने खेमी बेना को खेने बेट दिये थे लगन के लिए और फिर नाना जी इतना सब कुछ होने के बावशूत भी यह सब संतु बेटा तुम जिस तरह आपना कर्ता भी निभा रही हो निभाती रहो मैं अपना फश्पूरा करता हूँ इतन का बेटा तू रुग जा मैं अकेले ही तेन से बलता हूँ मुझे अकना कर्टब्वे निभाना है इतन ना जी आप यहाँ इश्वर तुम्हें अपना कर्तब बूरा करने की शक्ति देविटा इस घर के आंगन को पार करके पहली बार किसी कमरे में कदम रखा हूँ मेरे मन पर बोज इतना भारी है तुम्हें लेकर मैं इस गर की चोखट के बार नहीं जा सकता और मेरा ये बोज तब तक हलका नहीं होगा जब तक में तुम्हारे खंदों का बोजना उतार लूँ मैं कुछ समझा नहीं ना जी कैसा बोच भूँ खेमी की शादी का जिम्मा मैंने तुम्हें सौपा था अब वो जिम्मा मैं वापस अपने कंदों पढ ले रहा हूँ तुम्हारी जिम्मेदारी और सजा दोनों समापत हुए अब तुम आजाद हो गुरू जी है आप मेरे हीर अतराशना आपने ही मुझे सिका है ना जी पिना मांगे गुरू दक्षिना लेली अज फिर से दौनाचारे ने एक लवे से उसका अंगूठा मांगी लिए दौनाचारे कैसी यह अकलवे से अंगूठा नहीं मांगते तो महाभारत वो नहीं होती जो आज है मालिक ने एक बार मुझसे कहा था कि मैंने अच्छा हीरा तराशा उनका इशारा तुम्हारी ओर था तुम्हारी बात कर रहे थे अब मैं चाहता हूँ कि बिना खोट के वो हीरा मैं उनको कोहिनूर की तरह वापस करो मैं अपना फर्ज निभाना चाहता हूँ बस कोहिनूर तो आप अपने मालिक को लड़ा देगे नानाजी और उसकी चमक जिंदगी आप ही बताएए कुरुजी बिना चमक के हीरे और एक आम पतर में क्या अनतरोगत है हीरे में अगर चमक ना रहे कारीगर उसे तराश करके ठीक कर लेगा लेकिन यदि हेरे में खोड रह गई तो उसे ठीक नहीं किया जा सकता मैं और कुछ नहीं कहना चाहता बस इतना समझ दो कि खेमी मांगले खे और संबू भी मैं खेमी के फगेर नहीं रह पाओगा नानाची आप ट्रोने चाहरे बनना चाहता पर मैं आपका एकलव यह नहीं बन सांता चक्ष्दिन अवड़ यह वड़ कि खेमी यह पादव यहां पर क्या जमेरी थी तुम्हें हो एसा करने के बता, यह जरूराँ थी तुम्हें हैसा करने के क्या किया मैंने शंभू जवाब टो. जवाब दो! निहीं क्या कर ितु! चुरू! छोड़ इसे! इस नहीं धरनी। बेशात हो खहाता है आप बीच में मत बोले चोटे मालिक यह मेरी होने वाली पत्नी है और यह हम दोनों के बीच का मामला है आप बीच में ना बोले तो ही अच्छा है होने वाली पत्नी है अब तक हुई नहीं है शादी नहीं हुई तुम्हार इसके साथ तुम्हें कोई अधिकार नी, इस पे हाथ उढ़नेगा, ज्यू ना उठाऊ हूँ हाथ, मेरा अधिकार है, खेमी मेरी होने वाली पत्नी है, और इसके साथ मैं चाहे जोड करूं, आपको क्या वास्ता इस बात से, वास्ता है मेरा इसके साथ, संभू, तुम इसी वक्त यहां से चले जाओ नहीं तुम्हें, तो क्या, क्या कर लेंगे आप, मेरे अधिकार की बात करते हैं, आपको क्या अधिकार है हम दोनों के बीच में बोलने का, माना आप छोटे मालिक हैं, पर इसका मतलब यह नहीं कि हम नौकरों की हर एक बात में आ तरह से फाइदा उठाएं, और यह बेशर्म इसको तो शर्म हया है ही नहीं, पर इसकी हिम्मत तो देखिए, तो आपका नाम लेके बुलाती है, इसको तो मैं छोड़ूँगा नहीं, बश्चंगो! मेरा हाथ छोड़ी है छोड़े मालिक, खेमी मेरी होने वाली पत्मी है, और आप यह तुम्हारी नहीं, मेरी होने वाली पत्मी है! मैं यही तो सुनना चाहता था ही तेन भाई, आपका नहीं, मैं यही तो सुनना चाहता था ही तेन भाई, मुझे माफ कर दीजे, और तुम भी खेमी, मैं यह बात ही तेन भाई के मुझ से सुनना चाहता था है, आप दोनों एक तुसरे से प्यार करते हैं, यह तो मैं उसी दिन समझ गया था, जब अस्पतार में खेमी ने आपके लिए एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन तीन बा ही तेन कहके बुलाया था, आपका खेमी के लिए दर्द और खेमी का आपके लिए मान देखकर, मुझे लगता है कि मैं खेमी के लाइक नहीं हूँ, मुझे माफ कर देना खेमी, अगर कोई गल्ती या बेद्बी हो गई हो, तो बड़े बनकर उसे माफ कर दीजेगा, वाच उचे, ये संतुरी इतनी जल्द बाजी में और परिशानों के कहा जा रही है? ये संतुरी, ये नान का गुस्से में कहा गया, आप खुद ही उनकी मुझे सुननी चाहेगा, उन्होंने आपको भी बुलाया, मुझे भी बुलाया है, मेरी अलव और किसको बुलाया है, मैंने तुम सब को यहां ये बताने बुलाया है, कि खेमी और शंबू के लगन के विशे में जो निर्णे मेंने सुनाया था, हवे में अपना निर्णे बदलना चाहता हूँ, मैंने ये निर्णे लिया था कि ये लगन हमारे घर के आंगन में होगा, पड़ मादो काका की ये इच्छा है कि उनकी दोइत्री उनके घर से विदा हो। हने मने मन्जूर छे, इतला माटे, अब ये लगन गाव में होगा, गाव वालों की हाजरी में, मेरी हाजरी में, हने हूँ पोते, खेमीनू कन्यादान करीश। धर्मपूर का मालिक अपना निरने कभी नहीं बदलता, पर ऐसे क्या बात हुई, संटूडी और नानका के बीच, कि अचानक नानका ने अपना निरने ही बदल दिया। संजी गया ने बदल, लाई जाओ मादो काका, तमारी दोईतरी ने ले जाओ सारूला क्यों मने, अच्छा लगा कि खेमी और शंबू के लगन का दाई तूने अपने कांथो पर लिया। अवे तू मेरे साथ रेना, तू अने में मिलकर ये लगन संपन करेंगे। वरवर्चन है? चाल। क्या बात किये संतुने? ये तो तह है कि मेरे और खीमी का सच नी बताया उसने, बना अभी तो वो मुझ पर बरस पड़े होते हैं। तू आसा क्या कहा सकतुने? कमाल कर दिया आपने। ये तीन भाइव? विदेन भाइव ने? विदेन कहीं है मालकिन? सुनाता के संगत के साथ रंग तो चर्पाई है। आज देख भी धरमपूर के मालक के साथ साथ रहकर मालक के तरह सोचने लगए है। ही तीन मैं, आप भी कई सालों तक मालक के साथ रहें। पर आपने का भी उनकी तरह नहीं सोच है। क्योंकि मैं इंसान बनकर जीना चाहता हूं मालक बनकर नहीं। और वो तो धरमपूर के मालक है। उस आदे से जादा मान उन्होंने आज तक किसी रिष्टे को दीजिए। पर आपके तो कुछ रिष्टे है ना। एक बार भी खेमी की बेहन मरकर नहीं सुचा थी। एक बात अताये मालक है। क्या किसी से प्यार करना अपराद है। यही सवार में आरे मुझ से पूछा था। और मैंने यही कारता उससे। किसी से प्यार करना अपराद नहीं होता है। पर किसी किसी से प्यार करना अपराद होता है। तो आपी बताएए ना मेरा अपराद क्या है। क्या मैंने किसी की घर डाका डाला। किसी को दुख पहुचा है मैंने, अगर मैं और खेमी एक हो जाते हैं, तो किसी का क्या भिगड़ता है, अगर मैं खेमी से शादी कर लेता हूँ, तो नाना जी का क्या नुकसन है, इस घर के परिवार का क्या चीन जाएगा, खेमी को पत्नी बना कर इस घर में लाना चाहता था पर आप माल कि आपने तो मेरे सारे दर्वाजे ही बंद करते हैं और क्या देना एक औरत ही एक औरत की सबसे बड़ी दुश्मन होती है यह बात आज आपने साबित करते हैं अब प्रवार देखाने कि उसकी खुशी देखी निगे आपसे इसलिए उसे इस खर्देख वादिया और अपने मन का डर्म बिटा दिया कि कहीं ने कुछ करना में इतेन बैं आप जैन ना चाहते हैं कि क्या चीन जाएगा इस खर की शांती चीन चाहेगा उस खर का मान कि मिके प्यार से बढ़ा है मस्पूरी बढ़ी है तो इन भाई तो इन बार मचपूरी बढ़ी होचाती हम जोटे रोखे लिए प्यार से भी बढ़कर गड़ी सर्दी की राते हैं हम फटी चादर ओड़कर ही काट लेते हैं पर हमारी इज़त की चादर में छेद ये ना तो हम सह सकते हैं ना ही हमारे समाज को इस वीकार है हितिन भाई मैं प्यार के खिलाफ नहीं हूँ पर इस घर की सदस्य होने की नाते ये मेरा कर्तव्य है ये मेरा फर्स है कि आपके और खेमी मेना के रिष्टे से आने वाले तूफान को मैं रोकू उस मुश्किल को रोकू जो आपके और खेमी मेना के रिष्टे से आ सकता है हितेन भाई मैंने ये बात अब तक मालक से नहीं कई है मैंने चाहती कि ये बात और आगे बढ़े ही तेन भाई मैं यह बात आपसे पहले भी के चुकी हूँ और आप भी बीन्ती कर जी हूँ आप कहीं भी बेना के बारे में सोचना बंद कर दीजी अब अच्छी लड़की मिल चाहिए को कोई लड़का नहीं मिलें तरफ प्रभल लगे नहीं मांगे यह सब मैं मांता है हर बार कोई ने कोई दुआए लेकर आजाता है कि कल वो आए जिने अपना गुरू मानता है उसकी सिक्षा और दीडारी की दुआई देकर गये मुचे ज तुम उपने परिवार कि रिष्टे की दुआई देना है। कि युज सुनूं मैं तुमानी। मेरा भी मन है और मुझे अपने मन की सुनने का अधिकार है। क्यों तुम लोग मुझे ऐसा इसा दिला रोगे मैं प्यार नहीं मैंने पाप किया है। पर ये सब मैं तुम्हें क्यों बता रहा हूँ तुमने तो गभी प्यार किया ही नहीं तुम तो जानती ही नहीं कि प्यार क्या होता है उसका दर्द क्या होता है आप तो इस घर की माल के नहीं धरंपुर की माल के नहीं और आप केवल धर्म अधिकार और वचनों जैसी बहसा स कि अपने नाना जी को देव वचन की बात कर दिरना तो हाँ दिया है उनको वचन कि मैं खेमी की खुश्यों का ख्याल बढ़ा उसका अभया वहां कराऊगा जाहां उसकी खुशी होगी और अब तक इस लगन मैं इसी लिए था क्योंकि मुझे लगा कि खेमी शंबू के साथ ख को दिया था कि खेमी की डोली उठने तक सजा काटूंगा वो निभाऊंगा खेमी की डोली उठेगी और इसी घर के आंगन में आईगी पर एक बात याद रखना से तुबागे खेमी और शंबू का लगना नहीं है एस आज महने खेमी के गले मेरी माका हार परो मैं कल सब के सामने मैं उसे मंगल सूतर पैना है कल दिक करा बले ही कारों आकर हमपर ठीजर नेकिं तरहरे गाह ग्वलों के सामने में खेमी सावंफरında और तुम और तुमारे मालिक कुछ नहीं कर भाऊंगे अब तक प्यार कर दन तेखर द्ण जो बेहर कि ताकत है देखा मालखिन आपकी बेटे ने कहा कि मैं क्या जानू प्यार क्या होता है मैं तो एक अंचाह रिष्टा ने भारी हूँ सही कहा पर दुनिया में हर कोई सब कुछ थोड़ी जानता है मैं नहीं जानती कि प्यार क्या होता है पर इतना जरूर जानती हूँ कि कोई कोई रिष्टे ना हो तो ही अच्छा होता है मालकिन हितिन भाई का लगन हो गया तो इस घर में तुफान आ जाएगा हितिन भाई और मालिक के बीच हमेशा के लिए अबोला हो जाएगा मालकिन मेरी खेमी बेना की खुशियों के लिए मैं इस घर की खुशियां नहीं छीन सकती हितेन भाई का श्राप मुझे स्विकार है पर इस घर की शांती चीन जाए मुझे ये स्विकार नहीं है ये जोकरी मैं या शुकर एछे तो कुछ ने माली जो बात है बेजी जग बोल ऐसा कुछ नहीं माले तो रह से बात कैसे नहीं बात तो है ने हितेन ने खेमी की बात ये जोकरी मैं ये जोकर एछे तो कुछ ने मालेगा जो बात है बेजी जग बोल ऐसा कुछ ने मालेगा तो रह से बात कैसे नहीं बात तो है ने हितेन ने खेमी की बात ये ही बताने आये थी ने तो कि मैं तेरे जैसा डप फोड़ूं इतने दिवस से घर में जो चल रहा है वो मुझे खबर नहीं होगी मैंने बोला था हितेन को कि वो हार कबाट में रखे पड़ उसने नहीं रखा अने जारे में उससे पूछने गया तो शू बोले तो कि भूल हो गई दरबर ने तू थी ने वहाँ मैं ये सुनकर मैं वहाँ से चला गया पड़ जादा दूर नहीं गया दरवाजे पे खड़े खड़े तेरी अने हीते इनकी सब बात सुनी क्यों जूट बुलवाया मुझसे कहने देदी ना सच कि मैं खेमी से प्यार करता हूँ मुझे तुमारे मालिक के सामने जूट बोलने की ज़रूरत नहीं थी मैंने कहा ना आपसे ये मेरी बेना के बविश्र का सवाल है और आप कभी नी चाहेंगे एक कोई भी लड़की के साथ ऐसा हो अवे समझी गई नहीं तू मने कबर छे चोकरी कि तुने भले ही अंजाने में वो हार अपनी बेन के गले में डाला हुए पण हितेन ने जान कर वो हार वहां बिजवाया था अवे तू मेरे एक प्रश्न का उत्तर दे ये बात मुझसे छिपाई क्यों तूने है बास बास हो भी था मालिक मैंने ये बात आप से अब तक छुपाई इसलिए मैं मावी चाहती हूँ मैंने ये बात इसलिए छिपाई जिसलिए मैंने कादमबरी के बात छिपाई दी मैंने सूचा कि उसका हल मैं खुद निकाल लूगी और आपको तकलिफ न दू क्यामी बेना मांग लिक है और मैंने नहीं चाहती कि उसका असर इतीन मेह पर पड़े इस दूश की वज़़ से होने वाले पती की जान भी जा सकती है कहीं ऐसा नहों कि उनके जिंदगी के साथ कोई हूच नहीं चो जाए इसलिए मैंने नानाची के नाम पर आप से चूट कहा था कि केमी बेना का लगन यहां नहीं हो काओ में हो पर अब कोई रास दानी इतीन माय को रोकने के लिए मैं क्या करूँ मुझे कुछ समझ नहीं हो इतीन को रोकना मेरा काम है इतला माटे में निर्ने करें हो छे है कि तेरी बेन का कन्यादान में करूँगा किम की यह शांत मन से लेने वाला निर्ने है मेरे घर का मान और तेरे नाना जी का सम्मान दाओ पे लगा है तो ने भी जीवाद हितेन मेरी संतान है मेरे जैसा हट्टी है वो एक बार मन में विचार लेवन है इटले पती करूँ करके दिखाएगा ये क्रोज से नहीं शांत मन से लिया वा निर्ने है मेरा माली आप कुछ भी कीजी मैं बस इतना ही चाहती हूँ ये गेमी मेन और शम्मुची का लगन होचा ये बीनती है मेरे आप से कुछ कीजी है माली आहा मुचू ने ये लगन तो होना है और होके रहेगा चला वे जा तुए यहां मने विचार हो दे चल मुचू ये बीनती है दर्वाजा बंद करने ही क्या जरूबत दर्वाजा तो बंद करना पड़े ने नहींतर तेरे मेरे बीच में होने वाली बात के कारण ये घर की मर्यादा घर के बार चली जा रहे है मतलब मादो सोलंकी के यहां गया था ने तू डंड भोगने मुझे लगा कि मादो सोलंकी हितेन नाम का हीरा तराश्रा है सारू लागियो दो मने वो दिन जब तू गाउवालों के हित में मेरे विरुद खड़ा हुआ ने खुशी हुई थी मुझे मैंने सोचा धरमपूर का वारिस खड़ा हो रहा है पर आज पर आज क्या आज अस हीरे में खोट नजर आने लगी आपको धरमपूर के वारिस में कमी नजर आने लगी आपको दोड़ तुक बात करने वाले धरमपूर के मालिक धरमराज महियावंची आज खुमा फिरा कर बात क्यों करो जो बात करने यह सीधी सीधी करो आ तो सीधा सीधा सुन वो छुकरी खेमी को भूल जा तू और अब तो मैं जानता हूँ कि खेमी शंबू से नहीं, मुझ से प्यार करती है और मैं अपना वचन पूरा करूँगा, खेमी को इस घर की बहु बना कर लियाओंगा कोई दिवस ना था है, कोई दिवस और चोकरी इस घर की बहु नहीं बनेगी ना से, पर वो मेरी पत्नी जरूर बनी और क्यू एतराज है आपको मेरे और खेमी के शादी के लिए आपको प्यार करने का अधिकार है, अपने मन की सुनने की अधिकार है अपने से कम उम्रक की लड़की को इस घर में ले आए तो ठीक और मेरे ऐसे करने पर आपको तक्लिफ होती है खेमी समझदार है संस्कारी है और मैं उसे पसंद भी करता जिस घर से खेमी है उसी घर से आपकी मौजुदा पत्नी भी है फिर क्यूं? बताता हूं झापको धरमपूर के मालिक है ना मालिक की तरह सोचते हैं एक बाप बनकर तो कभी सोचा ही नहीं आपने बाप चुने तारो इसलिए बोल रहा हूँ तेरी चिंता होती है ने मुझे इसलिए बोल रहा हूँ अन्य दोश खेमी में नहीं उसकी कुणली में है अन्य खबर चाहिए कि आवो मांग लिखे अन्य जिस छोटे घर की छोकरी के लिए तो ताना मार रहा है ने मुझे उसके साथ भी कुणली के कारण लगन किया मैंने नहीं तर कोई दिवस उसे इस घर में नहीं लाता मै अवे मारी वात समझ शम्बू अन्य खेमी दोनों मंगलिक है अन्य दोनों का लगन पक्का हो गया है तू बीच में मत पड़ खेमी शम्बू के साथ नहीं मेरे साथ प्यार करती है ता तो ये वात पहले बोलनी चाहिए संबन जुनने से पहले बोलनी चाहिए लगन के दो दिन पहले नहीं अवे तू बागी बनकर परंपरा अन्य समाज के नियमों को तोड़ेगा ने तुम्हे तीर को तोड़ दूगा तिमकी मेंने माधो सोलंकी को वचन दिया याने मेरा वचन नहीं तूट सकता और खेमी को साथ बंदन में बानने का वचन दिया है तो अपने बाग के वचन के विरुद जाएगा अपने प्यार के लिए में किसी के विरुद जाएगा एक वार ध्यानती विचारी ले दिख़रा तुरंगराज मय्या वन्शी का करोध तूफानी नदिये भेज जाएगा मैं भी उसी नदी का एक धारा हूँ और या कर लेठीके तरमा शंबू और खेमी के लगन के बारे में सबको खबर है नहीं मिने माधो काका के परीवार के साथ शंबु के परीवार को भी वचन दिया है यह लगन नहीं हो गाने तो दोनों परीवारों की बढ़नामी होगी अन्य धरम राज महियावन्शी के छत्रचाया में ऐसा हो वे ये धरमपूर के शान के विरुदे एक बाप के नाते बोल रहा होते रखो अपनी जिद्ध छोड़ परी धीरस की और परिक्षा मत ले मेरे प्यार की परिक्षा मत लीजे अपने बाप को चुनौती दे रहे तो प्यार की चुनौती स्विकार कर रहा हूँ अन्तिम बार बोल रहा हूँ खेमी का कन्या दान में करने वाला हूँ बीच में मत अना मैं भी आपको आखरी मौका लेता मेरे पिता बढ़ने कर आशिरवाद लेता हूँ बाप बन कर दिया तो ठीक धरमपूर के मालिक बन कर दिया तो ठीक धरमपूर के मालिक फिर से चीत गए मेरे पिता से इस प्यार की लड़ाई में जोचाए जीते जीतेगा माया वंची का ही को बाप के यह पेटी के इस पार तो धरंपुर के मानिक को हार नहीं होगा हरंपुर इस पात का भी जवाब दे देदा में अगर आप मेरे माँ के पती नहीं होदे खेमी से मैं शादी करूंगा और इसकी चुनोची देता में होगा जोईशो नाना जी नाना जी आप उसे बात क्यों नहीं कर रहें बोले नो कुछ और यह आपके आखों से आसुके बहर है इसलिए कि हिते इन की सारी याद है आसुकों में घुल करके बाहर निकल जाएं और क्यों हिते इन में क्या बुरा ही है मैं उसे प्यार करती हूँ और मैं उसे लगत बस बुरा ही हिटेन में नहीं तेरी कुंडिली में है तेरे और हिटेन के रिष्टे में है और तू मांग लेक है अगर किसी आम आदमे से तेरी शादी हो जाएगी तो उसके जीवन को खत्रा है तू मुझे संतु को और मोंगी को प्यार करती है ना तू कभी ऐसा करना चाहेगी जिससे हमारी जीवन को खत्रा हो मैं इसे क्यों करूंगी अरी हीतेवन का जीवन दाओं पर क्यों लगाती है तू तू उसे प्यार करती है ना तू क्यों हो गई बोल तू इसनी स्वार्थी कैसे हो सकती धेली शेख उन अब पर शल्मज मैं ना ना थी मुझे सरो इतना सुच तूछरा है कि में हितिन से प्यार करती हूँ, और प्यार करने का अधिकार है सब के पास नहीं, हमारे पास नहीं है हम गरीबों को ईश्वर ने यह अधिकार नहीं दिया इस प्यार, यह मोबद, इस सब भरे पेट की बात है हमारे भागे में सिर्फ इतना है कि हम दो जून की रोटी के लिए दिन भर मेहनत करें हाथ पाउ हमारे और आप में रोटी का कर भगवान का धन्वाद करें यही है हमारे अधिकार यही है हमारे जीवन का सत्य क्यों नहीं दिया भगवान ने हमें यह दिकार दिया क्या है हमें भगवान ने दिया है न, समझोते का रास्ता और सहन करने की शक्ति, अब इसे तू बरदान समझ या विशाफ, और यही हमारी पूजी है, हो सकता है तेरे नाना के कंधे, जम्मेदारियों के बोश से जुग गया हूँ, ति बेटा मैंने कभी अपनी नजरे नहीं जुखने दी, यह नौबर कभी भी नहीं आई, हो सकता है, पाउप फैलारते समय, चादर छोटी पड़ गई हो, लेकिन मैंने अपनी इज़्जत कम कभी नहीं होने दी, मैं बस इतना कहूंगा खेमी, कभल जाओ, तुज इस रास्ते पर चलना चाहती है, हम गरीबों के लिए उसमें फूल नहीं है, सिर्फ काटे ही काटे है, और जिस रास्ते पर आप मुझे चलने के लिए कह रहे हैं, नना जी, उस रास्ते पर भी सिर्फ काटे हैं, मैं जिससे प्यार नहीं करती, उसके साथ लगन करने के पाद, क्यों मुझे फूल मिलेंगे, पिटा, उस रास्ते में फूल भल सिर्फ हीटेन दिखाई देता है मैं बूड़ा हो गया हूँ मेरी नजरें हो सकता है कमजोर हो गई किन मैं दूर भविश्च के पेट में क्या है कि अच्छी तरह से देख सकता हूँ मेरी बात सुन बेटा तो हीटेन के बारे में सोचना छोड़ दे संदू की होने वाली पत्नी है कल तेरा लगन है उसके साथ जा के सोजा कि या फिर इतना रोले सारी यादें आस्रों में भूलकर के बाहर निकल जाएं मैं भी आपको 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 मेरे पिताबे इस पिताबे इस प्यार की लड़ाई मैं जोचाएजी जीतेगा माहिया वन्ची कहीं को इस पार तो धर्मपुर के मानिक को हार नहीं होगा कि खेमी से मैं शादी करूंगा और इसकी चुनाउची देता होगा अब ये लगन गाव में होगा गावालों की हाजरी मेरी हाजरी अने हूँ पोते पोते खेमी नो कन्यादान करेश खेमी से मैं शादी करूंगा और इसकी चुनाची देता होगा अब ये चोकरी क्या हूँ मालिक कितीन बार से बात हुए ये प्रश्ना करने का समय नहीं है चाल मारा साथ है मादो गागा मादो गागा मालिक मालिक जब तक इसका लगन नहीं हो जाता आपके घर की ये आपके घर के मान की रक्षा और पहरेदारी तरमराज महियावन्शी करेगा मेने आपको वचन दिया था ने कि मैं इसका लगन शंबू के साथ करवाँगा मेरा वचन अटल रहेगा अगर जाओ तुम्हे आराम करो ये चोकरी तुम्हे नाना जी को भीतर लेके जा तुश्यू बावबा मरू मोडू जोएश है तुश्यू बावबा मरू मोडू जोएश है तुश्यू जा कि अच्छे चूड़िया है ना अरे चंपाकली हाँ चंपाकली एक बात बता ये खितेन भाई जो है वो इस घर के सबसे बड़े बेटे है ना हाँ क्यों क्या हुआ अरे कुछ हुआ नहीं मैं ऐसे पूछ रही थी खितेन भाई सबसे बड़े हैं और उनसे छोटी है कादमबरी बेन कादमबरी कौन कादमबरी बेन अभी कुछ दिन पहले ही तो उनकी शादी हुई है अच्छा अच्छा फिर तो वो उनके घर होगी ना हाँ वो अपनी से सुराल में है और उनसे छोटे हैं मॉलिक भाई मॉलिक वो कहा है वो हस्पिताल में है क्यों बिमार है क्या उनको न शराब की आदत लग गई थी उसको छुड़वाने के लिए उन्हें आस्पिताल भिजा गया और और हाँ सबसे छोटी है बिर्वा और उससे भी छोटे है सूरज भाई वो देखो क्यों कर लिए पूरी जासुसी और तू कलूटी क्यों उल्टी उसके सामने है वो बेनबा इन्होंने पूछा तो मैंने बताया कोई कुछ भी पूछेगा और तू कुछ भी पता देगी अरे बच्चे बेनबा बच्चों की बारे में पूछ रही थी मैं कितना हरा भरा गर है करते हैं तू कि आप उसके बदले में तुझे यह पताना होगा कि कांजी वाघला कहां है क्यों कांजी वाघला के बारे में क्या जानना चाहती आप कि अरे वा कि वी के लगेंगे लिए तुझे सब्री है ना जब को आपकी साड़ी भी बहुत अच्छी है है ना बेंबा हाँ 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 अरे थारू तु घर के कपड़े में क्यों है धरम राज कन्या जान कने वाला है और तू ऐसी अके हो किया शायब Bernard को छोटे लोगों के लखन रसन में कोई दिलचस्ट भी नहीं ये भाग मालगे इतना प्यार करते हैं चोटे लोगों स विथasking क्यूय यह बेंबा छोटे लोगों से इतने घृणा करती है अच तुछ मलके नहीं नहीं करते थी तू सुबद्र को बज़ा दीते हैं कैसे है अरे बाप धरंपूर में मालकिन को कौन नहीं जानता सब तो बाते करते हैं उनके अच्छे स्वभाव की हां बहुत अच्छी थी वो अब बाते ही करती रहेगी यह काम भी संभालेगी परेंब आप तो गुसा हो गई मुझसे अब चल भी तरू हाँ बाव मैं तयार हो के आती हूँ सच कहां आपने नानका कन्यादान करेगा और मैं ऐसे ठीक ती लगेगा मैं तयार हो के आती हूँ आप चलिए जल्ली आना हां हाँ बहुत उड़ रही है तो लेकिन एक पात कान खोल के सुनले चमको इस आप में हाथ मट डाल मट डाल नहीं तो हाथ चल जाएगा तिरा समझी आप से खेलना तो आप जैसे बड़े लोगों का काम है तरूपे हम छोटे लोग तो आप पर हाथ रखकर बिस हाथ करम कर लेते हैं और आपको परवड़े गानी तरूपे मुझसे गुस्सा करना अगर कांजी वाघेला के बारे में जानना चाहती हो तो सबर तो रखना ही होगा तो पांच पच्चों की मात ही सुभद्र मालिक चाहिए मालिक चाहिए लोग अंदर सब बरोबरे नहीं जी मालिक जरा अपनी बेन पे नजर रखना पीतिन से बात करने के बाद में जरा संक्षें में हूँ खबरनी क्या कब कर चाहिए विसे जब तक मैं बेठा हूँ नहीं कुछ होगा नहीं इतला मट तु चिंता मत कर मुझ पर तो विश्वास है नहीं कैसे विश्वास नहीं होगा मालिक मालिक आप रात पर ऐसे यहां बैठे रहे थोड़ा हराम कर लीचे श्यू इतिन मेरा खून है पलक जब की नहीं के वो अपना काम कर जाएगा पिर कोण रोकेगा उसे तू है बात करती है मालिक कुछ खाने को लब आपके लिए नहीं बस चाप पिली नहीं अब जा ने तेरी बेन को तयार कर जाए श्रीकिष्ण मालिक आर अमेश बोल सब बरोबर है ने मंडप में आ मालिक पूरा पेरह दे दिया है इतेन भाई याए तो उनको हम छोड़ेंगी नहीं जो बोलियो जितना बोला है ने उतना कर उसियारी मत कर ये कभी भूलना मत कीटेन मेरा डिकरा है तमजो ने जावे ये जी मालिक इत्रोकरी सब को बोल दे के मंडप में पोंचे उन्हे तेरी बेन को अपने साथ ले गाड़ी में चालो चालो बेन समझ गए ना किसी की भी निगाथ चूक नहीं नहीं चाहिए तब कि आँखे सतर और कांचोकस जैशी किष्ण बावल जैशी किष्ण बेटा और कुछ भी प्रॉब्लम हो ना तो मुझे फोन कर दे पिरा किन पुचे सिर्शी ये सब क्या है इतना पहरा क्यों पता नहीं पापुजी मोटा भाई को हुकम था इसलिए पहरा ठराया कोई तो बात होगी तभी तो नानका नहीं सक्या धरम राज जैशी किष्ण मोटा भाई पिना किन बदू बरोबर चन जी मोटा भाई आओ झाल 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 में झाल झाल दो मुझे माफ कर देना खेमी अगर कोई गल्ती या बेद भी हो गई हो तो बड़े बनकर उसे माफ कर दीजेगा शंबू तो सब कुछ जान चुका है फिर वो यहां क्यों आया है और मुझे नहीं दिन कहा रहा है कैसे मुझे यह शादी करने से रोकेगा वो मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है झाल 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 झाल